हेलो फ्रेंड्स और वेलकम टूद एक्जाम स्मेट सिंपल तो जैसा कि कल मैंने आपसे वादा किया था कि अपन पी आईबी सीरीज कंप्लीट कर लेंगे जो ऑगस्ट मन्त का छूटा है तो कल 17 से 24 तक का वीडियो मैंने बना दिया था उसी को कंप्लीट करते तो और पीछे देख लीजिगा शुरू करने से पहले कोशन दे देता हूं एक तो मेंस का कोशन मैं आपको देता हूं सिंस आज टेस्स सिरीज मेंथिक्स का पेपर है तो मैं आपसे पहला कोशन पूछता हूं कि वाट इस डिफरेंस बिट्वीन इंपैथी आंड कमपैशन दूसरा कोशन आपको मेंस के हिसाब से मैं दे रहा हूं कि रिलेटिविटी इस फॉर फिजिक्स रिलेटिविटी इस फॉर फिजिक्स एंड नॉट इन एथिक्स इसका लिखिएगा अंसर रिलेटिविटी इस फॉर फिजिक्स एंड नॉट फॉर एथिक्स तीसरा जो कोशन है वो जिटली जी का कल निधन हुआ जैसे की है and GST से बहुत जादा उनका relation रहा है तो maybe कुछ question हो सकता है GST के उपर आजाए तो GST के उपर जरूर आप लिखेगा तो these are the three questions which I am giving you और जरूर try करना कि इनका answer आप comment section में करो So let's start with the news analysis The first news is regarding Vatan वतन जो है एक patriotic song जिसको DD यानि कि दूरदर्शन ने release किया था तो आप से पूछ सकते कि वतन किस ने release किया था या दूरदर्शन का एक song अभी release हुआता recently क्या नाम था उसका तो वतन was the song which was released by दूरदर्शन and ये song जो है it is free of copyright ताकि it can be shared on all the communication platforms ताकि ये share हो सके बहुत easily इसलिए इसको copyright free रखा गया है and it's a patriotic song by दूरदर्शन वतन अब दूरदर्शन आप सकता है कि प्रसार भारती कंदर आता है तो this gives me an opportunity to tell you about the प्रसार भारती as well तो मैं आपको प्रसार भारती के बारे में भी बता देता हूँ तो प्रसार भारती के statutory autonomous body है कैसी body है statutory autonomous body है जो की बनी कब थी 23 नवंबर 1907 it came into existence on 23rd November 1997 and it is the public service broadcaster of the country public service broadcaster of the country अब देखो basically प्रसार भारती का जो hierarchy कुछ तरह चलता है प्रसार भारती है उसके नीचे आपका AIR आजाएगा All India Radio दूसरा आपका जाएगा DD नहीं कि दूरदर्शन तो दूरदर्शन AIR आता है किसके अंदर प्रसार भारती के अंदर अब जो AIR है नहीं कि All India Radio है तो ये Radio वर्जन है मतलब कि ये सिर्फ sound वाला वर्जन है सिर्फ सुनाई देता है ना दिखाई नहीं देता आडियो वर्जन है वीजूल नहीं है वीजूल के लिए क्या है दूरदर्शन DD है तो All India Radio जो है 1956 में आकाशवाणी की तरह बना पहले इसका नाम आकाशवाणी था and it is the National Public Radio Broadcaster of India and it is a division of प्रसार भारती 1956 में आकाशवाणी की तरह All India Radio officially आया and याद रखेगा ये जो आडियो वाला डिपार्टमेंट है प्रसार भारती का उसको लीड करता है दूसरा जो वीजूल है वो दूरदर्शन है दूरदर्शन is the Government of India funded public service broadcaster and इसको ओन कौन करता है जो broadcasting ministry है वो ओन करती है and it is one of the divisions of the प्रसार भारती तो प्रसार भारती के अंदर ये भी आता है और दूरदर्शन के हम बात करें तो इंडिया का largest broadcasting organization है in terms of studio and transmitter infrastructure और इसको बनाया गया था established किया गया था 15 September 1959 15 September 1969 इसको बनाया गया तो दूरदर्शन आया था 1959 में All India Radio 1956 में आज आका आशवानी ये जो है ये audio version है ये जो है ये audio visual audio visual दूनों आता है इसमें दूरदर्शन हो गया second जो news है वो है vice president की speech से भी recently vice president speech दिया और बहुत अलग-अलग मुद्दों पर वो बोले बहुत अच्छे अच्छी बात है थी ये जो news है ये answer writing में काम हैगी P.I.B. आपका बहुत जादा बहुत जादा अच्छी चीज है वो आपको answer writing भी सिखाता है वो आपको ये भी बताता है कि किस तरीके से आपको answer लिखने है क्या important facts है और क्या UPSC plan से पुछा जाएगा वो भी काफी चीजे P.I.B. से आती है Press Information Bureau से अब देखना है Vice President ने किते सारी चीजे किते चीजे बोली पहली चीज हुने ने बोली कि Supreme Court की branches होनी चाहिए there should be branches of Supreme Court in various parts of India एक North में होना चाहिए एक South में होना चाहिए East में होना चाहिए West में होना चाहिए बनाया कि distant justice distant justice is also justice denied मैंने इसको बनाया कि distant justice माला कि अगर justice दूर है अब देखो North East का कोई बंदा कर केस करेगा तो उसको Supreme Court के लिए डेली आना पड़ेगा करनाटका कोई बंदा करेगा तो उसको डेली आना पड़ेगा तमिलाडू का बंदा उसको डेली केरला का बंदा उसको डेली गुजरात का बंदा तो डेली ही आना पड़ेगा अगर सुप्रीम कोट के पास जाना है तो कुछ भी उगर करने यह बहुत दूर का justice है distant justice है और बहुत लोगों की हिम्मत नहीं होती पता है ना anti-defection related है इसके साथ एक कौम करना आप कि बाकी के जितने भी schedule है उनके बारे मुझे बताना है कि first schedule, second schedule, third schedule, fourth schedule कौन-कौन से है क्या-क्या काम करते है किस से related है जिसे एक salary वाला तो उसमें किसके किसके salary के बारे में है oath affirmation वाला है चल रहे है और इस कारण से सफर कौन कर रहा है जनता सफर कर रही है तो defection के cases को जल्दी expeditly solve करना चाहिए then उन्होंने media के लिए बहुत अच्छी चीज बहुत अच्छी चीज बहुत कि media should be dispassionate watchdog and honest messenger dispassionate watchdog होना चाहिए and honest messenger होना चाहिए he has advocated five d's discuss, debate, decide, decentralize and deliver discuss करो, debate करो किसी चीज़ में then decide करो discuss करो, debate करो, फिर decide करो decide करने के बाद powers को decentralize करो ताकि काम अलगलग जगाए बटा रहे हर काम सही है और जब आप काम बाट के सही से काम करेगो तो deliver होगा मनला output लोगों को मिलेगा तो बिल्कुल order में है discuss, debate, decide then decentralize and then deliver यह बहुत अच्छी चीज़े है five d's उन्होंने बोलें कहीं पर भी किसी भी answer में आप लेख सकते हैं किसी भी department की working को improve करना हो e-governance को improve करना हो governance को improve करना हो तो यह five d's कहीं पर भी जोग सकते हैं बिल्कुल इसका use करना then vice president ने कहा है political parties को कि एक code of conduct बना हो अपने elected representatives के लिए code of conduct क्या होता है महलब किस तरीके से working होगी क्या-क्या services आप provide करोगे किस तरीके से dispute redressal करोगे इस सारी चीज़े code of conduct के अंदर रहती है तो code of conduct बनाने की बात कि अपने elected representatives के लिए at all levels तो यह काफी important चीज़ है अगली जो news है वो है Amishya has launched listening, learning and leading ओके तो यह किताब लाँच हुए है listening, learning and leading this is a book based on श्री M. वंकईया नाइडू for his two years as vice president of India जो उन्होंने tours किये हैं 500 ज्यादा press meetings उन्होंने रखी हैं तो उसके उपर यह listening, learning and leading यह किताब है आपसे question पूछ सकते हैं कि listening, learning and leading जो किताब है किसके उपर है तो यह M. वंकईया नाइडू के उपर है for his two years as vice president of India 4th जुनीज है government issues scheme to provide one time partial credit guarantee to public sector banks for purchase of pooled asset of financially sound NBFCs जो non-banking financial companies है NBFCs है निए non-banking financial companies corporations, NBFCs non-banking यह non-banking होती है मलब यह काम सारे bank जैसे करती है बट यह schedule banks में नहीं आते category में नहीं आते इनका act दूसरा है यह आपके RBI act और इन सबसे पूरे तरीके से उसके control में नहीं रहते है यह आपको याद रखना है और NBFCs में एक problem चल रही थी अभी recently जो मैंने discuss भी की थी वो problem थी liquidity की problem है इनके पास cash नहीं था अब liquidity की problem थी cash जाजा नहीं था तो यह MSME याने की medium small enterprises थी उनकी मदद नहीं कर पा रहे थे MSMEs की मदद नहीं कर पा रहे थे तो उस cash की समस्या को दूर करने के लिए one time partial credit guarantee scheme लाई गई है PSBs के पास इससे होगा क्या कि public sector banks जो है the public sector banks can purchase the pooled assets of financially sound NBFCs जो कुछ NBFCs financially sound है उनके pooled assets को खरीदने के लिए public sector banks को motivate किया जा रहा है और public sector banks जो है अगर उनको खरीदते हैं तो क्या benefit NBFCs को मिलेगा कि उनके पास cash आ जाएगा अब NBFCs को पास cash आएगा तो मतलब उनके लिक्विडिटी बढ़ जाएगी जब लिक्विडिटी बढ़ जाएगी तो वो MSME sector की मदद कर सकते हैं तो ऐसे NBFCs जिनके financial condition थोड़ा ठीक है उनके pooled assets को खरीदने के लिए public sector banks आगे आएंगे और जब वो उनको खरीदेंगे तो NBFCs को मिलेगा पैसा मिलेगा cash जब cash उनके पास आएगा तो liquidity बढ़ेगी liquidity बढ़ेगी तो वो आगे MSME sector के पास पैसा भेज सकते हैं और उनको आगे promote कर सकते हैं तो this is really the benefit हरदीप पूरी launches the switch certification 2020 अब switch certification आप सब जानते हैं इन दोर हरवार मदप्रदेश का टॉप आ जाता है ना तो वही फिर से launch कर दिया गया है फिफ्ट एडिशन होगा ये cleaning ने बोल सकते हैं ये इसको लोग कंड़क्ट करती है switch certification 2020 फिफ्ट एडिशन होगा अब एक news आई थी classical languages related तो मैं आपको classical languages बता जेता हूँ इंडिया की कौन कौन सी है इंडिया में 6 classical languages है बहुत important है UPSC ने अल्रेडी प्रिलिम्स में पूछा ये question है इन में से कौन सी language classical language नहीं है question आया था तो मैं आपको आदू 6 languages है जो की classical languages है वो 6 languages है एक है तमिल 2004 से फिर संस्कृत 2005 से तेलिगू 2008 से कनड़ा 2008 से मल्यालम 2013 से उडिया 2014 से उडिया लोगों को confuse करती है सबसे दी उडिया language है वो classical language है याद रखेगा तेरा 6 classical languages only तमिल संस्कृत तेलिगू कनड़ा, मल्यालम, उडिया बेंगाली नहीं है लोग बेंगाली में confuse रहते हैं गुजराती नहीं है, मराथी नहीं है इस अब classical नहीं है तो classical languages केवल 6 है तमिल, संस्कृत, तलगू, कनड़ा, मले अलमन, उडिया इस वेरी वेरी इंपोर्टन, प्लीज मेक शूर यू लमेंबर तिस लास्ट अभी उडिया 2014 में थी रिपोर्ट अफ दे कॉंपेटिशन लॉ रिव्यू कमिटी तो जो कॉंपेटिशन एक्ट था कॉंपेटिशन एक्ट कब करती रहें रहे और दोनों compete करती रहें सही तरीके से compete करें कोई unfair means use ना करें यह चीज देखता है competition commission of India क्या देखता है कि कोई भी company unfair means का use करके आगे ना बढ़े ताकि जितनी भर बागी companies हैं वो सही तरीके से compete कर सकें और सही तरीके से लोगों को service provide कर सकें तो competition act आयता 2002 को अब उसको review करन निवास नाम याद रखना competition law review committee को head कौन कर रहा था in JT श्री निवास in JT श्री निवास was leading the committee on competition law review competition law review committee को head कौन कर रहा था in JT श्री निवास okay so this is very very important make sure you remember this अब यह जो थी इन्होंने review किया इसको और कुछ इसके बाद उन्होंने recommendations दिये दो recommendation देख लेते हैं उन्होंने कहा है कि green channel बनाओ there should be a green channel जिसके साथ होगा क्या green channel के थुरू आप merger acquisitions को fast करो उनके approval की process को fast करो बहुत सारे चीज़ें ऐसी हैं जो merger acquisition को रोग के रखती है और उस करण से बहुत ज़्यादा काम effect होता है companies का वो सही तरीके से काम नहीं कर पाती फिर यह level playing field नहीं रह जाता therefore there should be a green channel जो keyword है वो black से लिखे है मैंने ताकि आपको at least keyword याद रहे तो आपको options आएंगे UPC में तो आप match कर लोगे green channel याद रखना है green channel की बात की है for fast paced approval of margin and acquisition जो companies मर्ज होती है न दो company आपस में मिल गई या एक company ने दूसरी company खरीद ली इसको तेज करने के लिए green channel की बात की है दूसरी चीज़ उन्होंने कहा है कि NCLAT जो national company law appellate tribunal है उसकी एक dedicated bench होनी चाहिए जो कि competition act के cases को देखेगी ताकि जो justice है वो जल्दी मिल सके और dispute resolution जो है वो और जादा जल्दी हो सके तो national company law appellate tribunal जो है उसकी एक dedicated bench होनी चाहिए जो कि सिर्फ और सिर्फ competition act को देखेगी तीसरी चीज़ उन्होंने बोली है एक enforcement mechanism होना चाहिए for settlement of commitment जो commitment करते है कोई company और उसको अगर पूरा नहीं करती है तो उनको settlement उनको settle करने के लिए एक enforcement mechanism होना चाहिए ताकि जो commitment से उनको बिलकुल अच्छी तरीके से enforce किया जा सके अगर ये चीज़ होगी तो anti competitive conduct जो है वो अगर कर रहे थे उन्होंने किये है इनको याद रखना श्री प्यूज गोईल प्यूज गोईल है लॉंच कोरस अब उन्होंने कोरस लॉंच किया commandos for railway security वाट इस कोरस commandos for railway security अब ये इंडियन railways के लिए कोरस टीम क्या है बेसिकली इनको बहुत जाद आची training और most modern equipment और world class training प्रोवाइड की जाएगी इतरी किसे commandos training प्रोवाइड की जाएगी क्यों बेसिकली ताकि जैसे बहुत सारी disruptive forces है जो कि आपके railways को और इन सब चीजों को effect कर रहे हैं आपने देखा हो कि 2008 का case चाहिए आप ले लो चाहिए आप देखो डेली में जो जब बंधमाके हुए थ लिए और railway protection force को और ज्यादा plan करने के लिए बेसिकली यह चीज की है कि कोरस यानि कि commandos for railway security launch किया गया है और यह launch हुआ है इनको best training दी जाएगी modern equipments प्रोवाइड के जाएंगे commandos training रहेंगी यह and यह जो है यह railway की security को ensure करेंगे 100th birth anniversary of Dr. Vikram सारा भाई was on 12th August 12th को जो था वो सौवी birth anniversary थी Dr. Vikram सारा भाई की क्यों बता रहा हूँ क्योंकि prelims में UPSC पूछ सकता है इन से related, ISRO से related तो आपको तयार रहना पड़ेगा किसी भी इस तरह के question के लिए 100 साल होने वाले है बिल्कुल ISRO तो वैसे भी news में रहता है तो ISRO की उपर एक बहुत अच्छा question आ सकता है थोड़ा बता रहे तो आपको कि ISRO ने भी इस उनको tribute दिया था इनहीं के नाम पे जो चंद्रयान 2 mission का जो लेंडर आपने देखा होगा उसका नाम विक्रम है विक्रम लेंडर और प्रग्यान रोवर है तो जो लेंडर है उसक Committee for Space Research जÓसको इनको फार बोलते हैs 1969 में बना था इसने replaced क्या था इनको सपार को जिसको बोलते है यह आद रखना, फर्स्ट जो सेटलाइट थी इजरो की, वो थी आरे भट्टा, इजरो बिल्ट इंडियास फर्स सेटलाइट आरे भट्टा विच वस लॉंच्ट बाइ सोवियत उनियन, इसको लॉंच्ट हो था सोवियत उनियन से 19th April 1975, 1975 में लॉंच्ट की गई थी, और जो पहली सेटलाइट जो इंडिया की, इंडियान मेड लॉंच वहिकल से रखी गई वो थी रोहिनी, रोहिनी जो थी वो फर्स्ट इंडियन थी, जो की इंडियन से रखी गई थी, वरना जो आरे भट्टा थी वो फर्स्ट थी लेकिन वो लॉंच्ट सोवियत उनियन दोरा की गई थी दोत नोजु चीफ प्रॉग्टक्ट थी इंटियं इस प्रोग्राम के उनको पितामा सकते हैं अब विक्रम सारा भाई थे जो की इंडियं स्पेस प्रोग्राम के पितामा क्या जाते हैं रिंति फिरेख साइन्टिस यह लास्ट न्यूस है वो है 41% reduction in stable burning incidence in 2018 over 2016 तो stable burning का case आपको पता है पंजाब हर्याणा रीजन ने बहुत ज़्यादा stable burning होती है है ना क्योंकि इसका alternative ज़्यादा उनकी पास है नहीं और यह fast process है बहुत जल्दी stable को complete solve करने की process है तो इसका नुकसान क्या हो रहा था कि जो डेली वाली रीजन में बहुत जादा air pollution था और air pollution का बहुत बड़ा reason था stable burning तो एक अच्छी news यह है कि 2016 से अगर 2018 compare करें तो 41% reduction हुआ है पंजाब हर्याणा रीजन में stable burning में क्योंकि 41% और बहुत सारे लगबग 4500 villages ऐसे हैं जार्याना पंजाब के जिनको declare कर दिया गया है जीरो stable burning villages लोगों को जीरो बर्निग विलिजों बोल दिया गया है इनका जब ब्रीजन पुच्छा गया कि क्यों ऐस़ा हो रहा है तो इन formation education and communication के का region बतायोग सा तो लोगों को educate भी लाइक डार वीडियो प्लीज दू लाइक शन सस्क्राइब बाकी के तस दिन का वीडियो भी आज शाम तक मैं अप्लोड कर दूँगा तो आपका प्याई भी लगभग ऑगस्ट का पन निप्टा लेंगे तो उसके लिए टेंशन मत लेना जो भी इंपोर्टन यूज है य I hope you are getting clarity on this so that is it for the day thank you and have a nice day